Hello everyone, स्वागत है आप सभी का Dangi Academy पर। तो जिन भी स्टूडेंट ने PNST एग्ज़ाम दी होगी, मेरिट लिस्ट आ चुकी है, देख चुके होंगे आप लोग, अपनी काउंसलिंग भी स्टार्ट करवाना शुरू कर चुके होंगे और कॉलेजों का जैसे कि रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है, choice feeling स्टार्ट हो चुकी है। तो मैंने ये वीडियो पहले इसलिए अपलोड नहीं किया था, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आप एक या दो दिन का आ, तो जैसा कि choice feeling भी स्टार्ट हो चुकी है, तो आपकी कमेंट्स भी आई थी कि हमें काउंसलिंग करवाना चाहिए या नहीं चाहिए, तो मैं आपको वीडियो में इसकी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा चुकी हूँ और इस टाइप के अपडेट्स इस चैनल पे आपको लगातार मिलते रहेंगे। इसके साथ ही जो भी स्टूडेंट अदर गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, ताकि टॉपिक वाइज उनके अकॉर्डिंग वीडियो प्रोवाइड करवा मैं सकूँ। तो बात करते हैं हम choice feeling आपको किस टाइप से करवाना है। मन में डाउट ये आ रहा होगा कि मैम choice feeling स्टार्ट हुए दो दिन हो चुके हैं, तो आपने अभी तक वीडियो प्रोवाइड क्यों नहीं किया। तो जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि अभी choice feeling के लिए डेट है हमारे पास, तो एक या दो दिन का आप टाइम ले लीजिए। शांति से पहले एक एक कॉलेज जो है उसमें हम सीटों को एक बार एनालिसिस कर लें, उसकी फ़ीस का रिव्यू कर लें, फिर आप अपने अकॉर्डिंग ये देख लें कि आप जहाँ रहते हैं वहाँ से उसका डिस्टेंस कितना है, आप वहाँ मैनेज कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। ये सारी चीज़ें आप अपने घर में भी विचार विमर्श कर लें, उसके बाद कॉलेज को अरेंज करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब आप माइंड में एग्रेसिव हो जाएंगे तो यदि आपको जैसे इंदौर सिलेक्ट करना है और आपने फर्स्ट प्रेफरेंस भोपाल को दे दिया, बाद में आप सोचेंगे मेरे घर से बहुत ज़्यादा डिस्टेंस इसका मैं नहीं कर पाऊँगी, तो फिर आपके हाथ से वो अपॉर्चुनिटी निकल जाती है। इसलिए मैं हमेशा बोलती हूँ कि यदि पाँच दिन का भी आपके पास टाइम होता है choice feeling का, तो आप एक दिन शांति से कम से कम ले लें, सेकेंड डे या थर्ड डे आप अपनी choice feeling करवा लें। क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट के साथ में ये इशू भी आया था, कमेंट आई थी मेरे पास कि हमारी रिसिप्ट नहीं निकल रही है, तो उसमें सॉल्यूशन यही था कि आपको रिफ़्रेश करना था उसको, नेक्स्ट डे फिर जिनकी रिसिप्ट नहीं निकली थी उनका रिसिप्ट के बारे में शो होने लगा था। तो I hope कि अभी आपको कोई इशू नहीं आ रहा होगा। तो बात करते हैं हम आपको choice feeling kaise करना है। देखिए, नंबर ऑफ़ सीट्स तो सबसे ज़्यादा इंदौर में दी हुई है और इंदौर सबसे ज़्यादा फर्स्ट प्रेफरेंस होता है। तो यदि आपके बहुत अच्छे मार्क्स हैं और टॉप कैटेगरी में है, जो मैंने आपको यहाँ पर जो मेरिट लिस्ट के अकॉर्डिंग बताया था कि कहाँ तक कट ऑफ जा सकता है, उस कट ऑफ की रेंज में है, उससे ऊपर के आपके मार्क्स है जो मिनिमम कट ऑफ मैंने बताया, तो फिर आप अपना फर्स्ट प्रेफरेंस इंदौर दे सकते हैं। देखिए, मैं यहाँ दो तरीके से बात करने वाली हूँ कि जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको सिक्सटी से सिक्सटी टू यदि कट ऑफ बताया category wise और आपके मार्क्स सिक्सटी नाइन है, सेवेंटी हैं, तो आप बेझिझक जो आपके रेसिडेंशियल एरिया के पास में है उसे डाल दो। इंदौर आपको प्रेफरेंस देना तो इंदौर डाल दो। बट यदि रेंज में आपके मार्क्स हैं तो फिर आप यहाँ पर दे सकते हैं भोपाल को। भोपाल में बहुत ज़्यादा Nursing कॉलेजेस हैं, आप चाहे तो उसको प्रेफरेंस दे लीजिए। और उसके बाद आप सेकेंड नंबर पर जो एवरेज इन मार्क्स हैं सेकेंड नंबर पर इंदौर डाल सकते हैं। और यदि थोड़े से बिल्कुल रेंज में मार्क्स है जो मैंने कट ऑफ बताया है, तो फिर फर्स्ट नंबर आप भोपाल को दीजिए, ऐसा नहीं है कि मैं सभी को एक जैसा कॉलेज सिलेक्शन का लेवल बताऊंगी, बिल्कुल भी नहीं है। सभी के लिए अलग अलग हो सकता है, मार्क्स के ऊपर डिपेंड करता है, कैटेगरी के ऊपर डिपेंड करता है, आपके रेसिडेंशियल एरिया के ऊपर डिपेंड करता है। तो उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको यहाँ पर सजेशन प्रोवाइड कर रही हूँ। तो उस कंडीशन में आप, यदि आप इंदौर के आसपास रहते हैं, आपके मार्क्स बहुत ज़्यादा अच्छे, तो फर्स्ट नंबर आप ज़रूर इंदौर डालिए। देन फिर आप अपने अकॉर्डिंग डाल दीजिए कि भोपाल डाल दिया आपने, देन ग्वालियर, और उसके बाद आप जबलपुर डाल सकते हैं। बट आपके एक एवरेज मार्क्स हैं जो कट ऑफ की रेंज है, तो फर्स्ट प्रेफरेंस आप दीजिए भोपाल को, उसके बाद आप दे दीजिए यहाँ पर ग्वालियर, जबलपुर, और या तो थर्ड नंबर पर आप ग्वालियर रख दीजिए या थर्ड नंबर पर आप इंदौर। यहाँ पर मैं आपको ऑप्शन प्रोवाइड कर रही हूँ। देन आप रीवा और सागर रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर इसलिए मैंने इनको लास्ट में रखा है क्योंकि इनकी जो फ़ीस है वो फ़ीस ज़्यादा है। उसका रीज़न तो मुझे अभी पता नहीं है, बट अगर मुझे जैसे ही पता चलता है तो मैं आपको इसके लिए अपडेट प्रोवाइड करवा दूँगी। तो यहाँ पर आपकी फ़ीस लग रही है। उसके बाद कमेंट्स भी आई थी आपकी कि मैम Dhs की काउंसलिंग कब होगी, तो इसमें थोड़ी बहुत फ़ीस लगती है, लेकिन इसके बेनिफिट्स भी कहीं ज़्यादा है। यहाँ का जो लेवल होता है एजुकेशन का बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। यहाँ पर सीखने की प्रोसेस जो होती है वो इनका लेवल थोड़ा सा स्ट्रांग होता है as compare to other colleges, और यहाँ से डायरेक्ट प्लेसमेंट होने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं। तो आपको बाद में जैसे ही आपका डिग्री कंप्लीट होगी, ट्रेनिंग कंप्लीट होगी, तो आपको प्लेसमेंट के लिए टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं होगी। और जो फोर्थ और फिफ्थ नंबर पे हमने रैंकिंग दी है, यदि आप इसी एरिया से बिलोंग करते हैं और आपको फ़ीस में कोई भी इशू नहीं है तो आप फिर इनको डाल सकते हैं, ताकि आपको अप डाउन करने में कोई भी इशू नहीं आए। वैसे तो कोई आपको डेली अप डाउन यहाँ पर करना नहीं है, आपको हॉस्टल में वहीं पर रहना होगा और जब छुट्टियाँ होंगी तभी आप अपने घर जा सकते हैं। बाकी यदि और कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए। प्रेफरेंस मैंने आपको बता दिया है, मार्क्स के अकॉर्डिंग बता दिया है, फ़ीस का जो भी अपडेट हमारे पास में था वो आपको प्रोवाइड करवा दिया है। और यदि आप अदर किसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और वीडियो कैसा लगा और कोई इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो कमेंट कर सकते हैं। Thank you.